दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप डेली फ्रिज में रखा हुआ पानी पीते हैं तो यह आपके शरीर में क्या नुकसान करता है, जिसके बारे में आपको शायद नहीं पता होगा। आयुर्वेद कहता है कि बना हुआ खाना आठ घंटे से ज्यादा समय के लिए रखना नहीं चाहिए, यानी कि खाना आपको ताजा बनाना है और ताजा ही खाना है, और खाने को गर्म करने का मतलब है उसे जहर में कन्वर्ट करना। तो आप समझ सकते हैं कि फ्रिज में रखा एक से दो दिन का ठंडा पानी शरीर को कितना नुकसान कर सकता है। ठंडा पानी पीकर भले ही आपके मन को सुकून मिलता हो, लेकिन यह सारी बीमारियों का जड़ है। ठंडा पानी पीने से खाना पचने में दिक्कत होती है, पेट में दर्द, जी मिचलाना और पेट से अजीब आवाजें आने की प्रॉब्लम हो सकती है। इसकी वजह है ठंडे पानी का बाहर के टेम्परेचर से अलग होना, जिससे यह शरीर में पहुंचकर पेट में मौजूद खाने को पचाने में दिक्कत कर देता है। इसी कारण पेट में दर्द की शिकायत हो सकती है। दोस्तों, हमारे शरीर में वेगस नाम का एक नर्व होता है, जिसे बॉडी की सबसे लंबी कार्निवल नर्व कहा जाता है, जो कि गर्दन से होते हुए हार्ट और डाइजेस्टिव सिस्टम को कंट्रोल करती है। जब भी आप ठंडा पानी पीते हो ना, तो ये नर्व ठंडी होकर हार्ट रेट को धीमा कर देती है, जब तक यह पानी आपके शरीर के हिसाब से ना हो जाए। बॉडी के टेम्परेचर के हिसाब से पानी पीने पर कब्ज की परेशानी बहुत कम होती है। वहीं ज्यादा ठंडा पानी खाना पचाने में दिक्कत लाता है। इसी वजह से सॉलिड फूड डाइजेस्ट होने में वक्त लगता है और कब्ज की परेशानी हो जाती है। दोस्तों, हर एक बीमारी, फिर चाहे वो डायबिटीज हो या फिर हार्ट अटैक हो, हाई ब्लड प्रेशर हो, ब्रेन स्ट्रोक हो, चेहरे पर पिंपल्स हो, मोटापा हो, किडनी स्टोन्स हो, ये सारी ही बीमारियों का कारण ठंडा पानी पीना होता है। आपने महसूस भी किया होगा कि जब भी हम ठंडा पानी पीते हैं तो यह डायरेक्ट सिर पर चढ़ता है, इससे सिर में दर्द भी होने लगता है। आपको पता है ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब भी हम ठंडा पानी पीते हैं ना, तो जो हमारी नर्व है, जो हमारे दिमाग की ओर जा रही थी, वो सुन्न पड़ जाती है, जिस कारण से दिमाग की ओर ब्लड का जो सर्कुलेशन है वो कम हो जाता है। जब भी हम ठंडा पानी पीते हैं तो जो दिमाग की ओर जो ब्लड सर्कुलेशन है वो कम हो जाता है, जिस कारण से हमारा मेमोरी लॉस होता है। अगर हम हर रोज ठंडा पानी पीते रहेंगे तो धीरे धीरे हमारी दिमाग की क्षमता जो है ना कम होती रहेगी, हमें आलसपन आता रहेगा और हमारी मेमोरी पावर वीक हो जाती है। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिमाग तेज हो तो फ्रीज वाला ठंडा पानी पीना आज से ही बंद कर दीजिए। डायबिटीज भी ठंडा पानी पीने की वजह से हो सकती है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि डायबिटीज, दरअसल हमारी बॉडी में इंसुलिन का प्रोडक्शन का काम पेनक्रियाज करता है, लेकिन जब भी हम ठंडा पानी पी लेते हैं तो इससे पेनक्रियाज डीएक्टिव हो जाता है, यानी कि पेनक्रियाज इंसुलिन के प्रोडक्शन को थोड़ा कम कर देता है। और एक समय ऐसा आता है जब हमारी बॉडी में शुगर का लेवल बढ़ना शुरू हो जाता है और इंसान को डायबिटीज हो जाती है। तो अगर आप भी डायबिटीज से बचना चाहते हैं तो ठंडा पानी ना पिए। इतना ही नहीं फ्रेंड्स, ठंडा पानी पीने से मोटापा भी आता है, क्योंकि बहुत से लोग ये समझते हैं कि शायद पानी पीने से मोटापा कम होता है और ज्यादा खाना खाने से मोटापा आता है। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन ठंडा पानी पीने से भी मोटापा आता है। जी हाँ, मोटापा घटता है गर्म पानी पीने से या फिर गुनगुना पानी पीने से। अगर आप ठंडा पानी पी रहे हैं ये सोचकर कि ज्यादा पानी पीने से मोटापा कम होगा तो आप गलत हैं, इससे आपका वजन बढ़ेगा।
हमारी बॉडी में मेटाबॉलिज्म प्रोसेस होता है। जब भी हम ठंडा पानी पी लेते हैं तो ये मेटाबॉलिज्म प्रोसेस जो है ना स्लो कर देता है, जिससे हमारा खाया हुआ खाना चर्बी के रूप में शरीर में जमा होना शुरू हो जाता है और हमारा वजन बढ़ता जाता है। हमारा मेटाबॉलिज्म जो प्रोसेस है उसके ऊपर सबसे ज़्यादा प्रेशर पड़ता है हमारे थायराइड ग्रंथि पर, जो कि हमारे गले में है। और जब भी हम ठंडा पानी पी लेते हैं तो ये हमारे गले के अंदर मौजूद थायराइड ग्लैंड पर असर डालता है और थायराइड ग्लैंड्स थायराइड हार्मोन्स को रिलीज करना कम कर देते हैं, जिससे हमारा मेटाबॉलिज्म प्रोसेस स्लो हो जाता है और इंसान का वजन बढ़ने लगता है। दोस्तों, अगर आप अपने वजन को कम करना चाहते हैं तो आज से ही फ्रिज वाला ठंडा पानी पीना बिल्कुल बंद कर दें। ठंडा पानी आपके खाने के न्यूट्रिशन को खत्म कर देता है। अगर आप न्यूट्रिशियस डाइट लेने के बाद ठंडा पानी पी लेते हैं तो समझ जाइए इससे आपके शरीर को कोई फायदा नहीं होगा। आदमी के शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। जब भी हम कोई ठंडी चीज पीते हैं तो शरीर का तापमान के बराबर लाने में शरीर को ऊर्जा खर्च करनी पड़ती है। अगर आप ठंडा पानी नहीं पीते हैं तो यह ऊर्जा भोजन के पाचन और पोषक तत्वों के अवशोषण में काम आती है। इतना ही नहीं दोस्तों, ठंडा पानी से आपका हार्ट अटैक भी आ सकता है। अब आप सोचेंगे कि ऐसा कैसे? दरअसल जब भी हम ठंडा पानी पीते हैं तो इससे हमारा हार्ट एकदम स्लो हो जाता है, हमारा ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। अक्सर ही देखा गया है कि जिन लोगों का ब्लड प्रेशर लो है वो लोग ठंडा पानी जरूर पीते हैं, क्योंकि ठंडा पानी पीने से बीपी लो रहता है। अगर आप भी लो ब्लड प्रेशर के शिकार हो चुके हैं तो ठंडा पानी पीना आज से ही बंद कर दीजिए। ठंडा पानी पीने से खाना नहीं पचता, जिस कारण से पेट खराब रहता है। पेट खराब होने से हमारे पेट में गंदगी बढ़ जाती है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, जिस कारण से आर्टरीज में ब्लॉकेज होने लगती है और एक समय आपको हार्ट अटैक भी हो सकता है। जिस इंसान को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है उन्हें हर तरह की बीमारी लग जाती है, क्योंकि कॉन्स्टिपेशन होने से खाना हमारे पेट में सड़ने लगता है और ये सड़ा हुआ खाना हमारे खून में मिल जाता है। खून में मिलने से खून गंदा करता है और खून गंदा होने से ये गंदा खून हमारे बॉडी में अलग अलग तरह से बीमारियां लाता है। यही गंदा खून जब हमारे बालों के जड़ों में जमता है तो ये हेयर फॉल की प्रॉब्लम होने लगती है। यही गंदा खून जब चेहरे पर से निकलता है तो पिंपल्स हो जाते हैं। जब यही गंदा खून गाल ब्लेडर में जमता है तो गाल ब्लेडर स्टोन्स हो जाते हैं और यही गंदा खून जब हमारे किडनी में जमा हो जाते हैं तो किडनी स्टोन्स की प्रॉब्लम हो जाती है। यानी कि फ्रिज वाला ठंडा पानी हर तरह की बीमारी को दावत देता है। इसके अलावा हर तरह के जोड़ों के दर्द का कारण भी ठंडा पानी होता है, क्योंकि ठंडा पानी पीने से हमारा ब्लड सर्कुलेशन कम होता है, जिससे हमारे जोड़ों में दर्द रहता है। क्योंकि जब भी हम ठंडा पानी पीते हैं ना तो पेट में एसिडिटी को बढ़ा देता है और ये एसिड हमारे खून में यूरिक एसिड को बढ़ा देता है और ये यूरिक एसिड हमारे जोड़ों में जमकर जोड़ों में दर्द करना शुरू कर देते हैं और जोड़ों में सूजन भी पैदा हो जाती है। इसलिए अगर आपके जोड़ों में दर्द और घुटनों में दर्द की शिकायत है, कमर दर्द की प्रॉब्लम है, तो आप ठंडा पानी पीना आज से ही बंद कर दीजिए, क्योंकि ये ठंडा पानी सारी बीमारियों का जड़ है। पानी दोस्तों हमेशा अपने बॉडी के टेम्परेचर के हिसाब से पिएं। पानी जब भी पिए हल्का गुनगुना ही पिएं। अगर आप हर रोज गुनगुना पानी पी लेते हैं तो इससे आपकी बॉडी में कभी कोई बीमारी नहीं रह सकती, क्योंकि गुनगुना पानी पीने से वैसे भी बॉडी के अंदर वायरस मर जाते हैं। और दूसरा, गुनगुना पानी पीने से हमारा खून पतला होता है और इससे दिल से जुड़ी बीमारियों से आराम मिलता है। गुनगुना पानी पीने से हमारा मेटाबॉलिज्म प्रोसेस बूस्ट होता है, जिससे इंसान का वजन कम होता है।
गुनगुना पानी पीने से हमारा डाइजेशन इंप्रूव होता है, जिससे कब्ज जैसी समस्याएं खत्म हो जाती है। अपने डेली रूटीन में अगर आप गुनगुना पानी पीते हैं तो ये सारी ही समस्याएं खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों तो दोस्तों आज से फ्रिज वाला ठंडा पानी पीना बंद कर दीजिए। धन्यवाद।